Hello everyone, welcome to kitchen champ. तो आज हम पालक की सब्ज़ी बनाएँगे और यह सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पालक ले ली है ढाई सौ ग्राम अच्छे से साफ़ करके। अब एक कढ़ाई के अंदर मैंने पहले से पानी बॉईल करके रखा है और पालक को कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और पालक को पानी के अंदर अच्छे से डुबो देंगे और दो मिनट तक के लिए रख देंगे ताकि पालक थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो पालक को रखे हुए दो मिनट हो गए हैं, पालक हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब पालक अच्छे से ठंडी हो जाने के बाद में इसका पेस्ट बना लेंगे और पालक ठंडी होने के बाद में ही ग्राइंड करेंगे। आप ठंडा पानी डाल करके पालक को ठंडी कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सर जार ले लिया है और अच्छे से पानी झार करके मिक्सर जार के अंदर सारी पालक को डाल देंगे। तो पालक मैंने डाल दी है। अब यहाँ पर मैंने 50 ग्राम हरा धनिया लिया है और डंठल के साथ ही डाल देंगे। सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद में डाल देंगे चार टमाटर बड़े बड़े पीसेस में कट किए हुए। और अब डाल देंगे चार हरी मिर्च और इसके बाद में डालेंगे दस से बारह लहसुन की कलियाँ। और अब डाल देंगे दो अदरक के टुक। और अब बारीक पेस्ट बना लेंगे सभी चीज़ों का। तो सभी चीज़ों का मैंने पेस्ट बना लिया है और अगर आप एक बार में नहीं बना सकते हैं तो दो बार ग्राइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक बोल रख दी है और आधा पेस्ट इस बोल के अंदर निकाल देंगे और आधा पेस्ट रख लेंगे। अब यहाँ पर एक कप बेसन डाल देंगे और इसको नाप कर देखें तो ये 200 ग्राम बेसन है। अब डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मिक्स मैंने कर दिया है। तो गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और सरसों का तेल डाल देंगे और गैस ऑन कर देंगे और तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। और तेल गर्म हो जाने के बाद में एक चम्मच साबुत जीरा डाला है और इसके बाद में हाफ टी स्पून हींग डाल देंगे। अब दो प्याज बारीक कटे हुए डाल देंगे और प्याज का कच्चापन दूर हो जाएगा और थोड़ा सा कलर चेंज होने तक प्याज को पकने देंगे। तो प्याज हमारे पक चुके हैं, कम मैंने कम से कम एक मिनट तक के लिए पकाया है। और अब डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और उसके बाद में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक हिसाब से ही डालना है क्योंकि हमने जो बेसन वाला पेस्ट बनाया है उसके अंदर भी नमक डाला है। अब यहाँ पर डाल देंगे जो आधा पेस्ट बचा के रखा है, पालक, टमाटर, वो सारी चीज़ें ग्राइंड की थी वो मैंने डाल दिया है। और अब मिक्सर जार में डाल करके पानी भी डाल देंगे आधा गिलास। आप पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ग्रेवी आपको जैसी भी पसंद हो। और अब अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। अब आधा कटोरी मटर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपके पास हो तो आप ज़रूर डालिएगा। अब यहाँ पर मैंने प्लेट ले ली है और प्लेट के ऊपर घी लगा दिया है। अब इस प्लेट के ऊपर जो पालक और बेसन का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और अच्छे से इस पेस्ट को फैला देंगे।
और इस पेस्ट को ना ज़्यादा पतला फैलाएँगे, ना ज़्यादा मोटा फैलाएँगे, बीच का सा फैलाएँगे। इस पेस्ट को अलग भी पका सकते हैं, लेकिन ऐसी सब्ज़ी भी हमारी जल्दी बन जाएगी। तो पेस्ट मैंने फैला दिया है और अब ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन ऐसा लगाएँगे कि इस पेस्ट के ऊपर टच नहीं होना चाहिए। तो इस पेस्ट को मैंने पाँच मिनट तक के लिए पकाया है। अब इस प्लेट को नीचे उतार लेंगे और ये थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद में इसको कट कर लेंगे। आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, जो भी आपकी पसंद हो। तो कट मैंने कर लिया है और ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसको ऐसे भी फ्राई करके खा सकते हैं। पनीर होता है वैसे ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो हमारी ग्रेवी भी तैयार है और मटर भी अच्छे से पक चुके हैं और अब सभी इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब ढक्कन लगा देंगे और सब्जी को लो फ्लेम पर एक मिनट तक के लिए अच्छे से पकने देंगे। तो एक मिनट हो गया है और अब ढक्कन खोल लेंगे। अब आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुछ सेकंड तक के लिए और पकने देंगे। अब यहाँ पर मैंने एक पैन के अंदर तीन चम्मच देसी घी लिया है और घी अच्छे से गर्म हो जाने के बाद में मैंने जीरा डाला है और अब इस सब्जी के ऊपर तड़का लगा दिया। तड़का लगाने से सब्जी का टेस्ट डबल बढ़ जाता है। तो सब्जी हमारी तैयार है। अब गैस ऑफ कर देंगे और बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी सब्जी बनकर तैयार हुई है। और यह सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिएगा। इस सब्जी को बच्चे भी खुश होकर खाएंगे। अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you, take care, bye bye.